कंगना रनौत का फेक ट्वीट हुआ वायरल, अभिनेत्री बोली यह मुझे मोदी जी के कैंपेन की याद दिलाता है। कंगना रनौत सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं। कंगना रनौत अक्सर अलग अलग मुद्दों पर अपनी राय रखती हैं, जिसके चलते कभी उन्हें सोशल मीडिया यूजर्स सपोर्ट करते हैं तो कभी ट्रोल। हालांकि इस बीच कंगना के नाम से फर्जी ट्वीट पर अभिनेत्री ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। सोशल मीडिया यूजर ने किया ट्वीट। रोजी नाम की एक सोशल मीडिया यूजर ने दो स्क्रीनशॉट्स के साथ ट्वीट किया। अपने ट्वीट में रोजी ने बताया कि उन्हें ये पिक व्हाट्सएप पर मिली है, जो कंगना के फेक ट्वीट की है, जिसे कई बार फॉरवर्ड किया गया है। लोग कंगना को बुरा दिखाने के लिए और हिंदू धर्म को बदनाम करने के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं। रोजी द्वारा शेयर स्क्रीनशॉट में ऐसा दिखाया जा रहा है कि कंगना ने 21 अप्रैल को शाम को 4:40 पर ट्वीट किया है। कंगना के फर्जी ट्वीट में बताया है कि जिस भी शख्स को ऑक्सीजन की कमी हो रही हो, वो ऐसा कर सकता है। चूंकि गाय ऑक्सीजन एक सहेल करती हैं तो उनकी एक सहेल को इनहेल करने से ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी। कंगना ने किया रिएक्ट। रोजी के ट्वीट को रिट्वीट करते हुए कंगना रनौत ने लिखा, ये मुझे मोदी जी, पीएम नरेंद्र मोदी के कैंपेन की याद दिलाता है। वो मेरे पीछे नहीं, वो तुम्हारे पीछे हैं, लेकिन मैं उस रास्ते में हूँ। अगर आप ऐसे झूठ पर विश्वास कर रहे हैं क्योंकि आप कंफर्म करने में आलसी है, तो आपने उन्हें खुद को बर्बाद करने की ताकत दे दी है। आप जो भी करें सोच समझ कर करें, मेरे पास पाने या खोने के लिए कुछ नहीं है। गौरतलब है कि ऐसा पहली बार नहीं है जब कंगना रनौत अपने पोस्ट्स को लेकर चर्चा में है। कंगना रनौत सोशल मीडिया पर काफी सक्रिय रहती हैं। हाल ही में कंगना ने ट्वीट कर लिखा कि वोट की राजनीति को अलग रखा जाना चाहिए और आज संकट को देखते हुए कम से कम तीसरे बच्चे के लिए जुर्माना या कारावास होना चाहिए। अपने इस ट्वीट को लेकर कंगना काफी ट्रोल भी हुई।